ये फ्रेंड्स लोइड का split ac जिसका आउटडोर यूनिट आपके सामने है। इसमें जो सक्शन पाइप है हमारा वो पूरा तरीके से फिंच हो चुका है, बैंड हो चुका है। नॉर्मली आपको कोई सा भी एसी हो सकता है split ac का, ऐसा नहीं कि लोइड का ही, कोई भी एसी में इस तरह का कंडीशन, इस तरह का प्रॉब्लम आपको दिखता है। पाइप में देख सकते हैं आप जिस तरह से बैंड हो चुका है, फिंच हो चुका है। ये ज़्यादातर टाइट करने से होता है या कभी-कभी ऐसा होता है पाइप सही तरीके से मतलब कि कवर नहीं हो पाता, सही तरीके से टेक्नीशियन काम नहीं कर पाते, तो उसका वजह से भी ये प्रॉब्लम आपको देखने को मिल जाता है। तो इसका कंडीशन क्या है वो आप ध्यान से एक बार समझ लें, क्योंकि ये प्रॉब्लम इसमें बहुत ज़्यादा होता है। सबसे पहले तो हम लोग क्या करें, इसे गैस को स्टोर कर रहे हैं, ठीक है। गैस को सेव करना ज़रूरी होता है, गैस हमारा इससे क्या होगा, क्या वेस्ट नहीं जाएगा। तो हम लोग उसके लिए क्या करेंगे, सबसे पहले पतला पाइप का एलेंकी को हम लोग लॉक किए नीचे वाला को, उसके बाद अभी हम लोग क्या करें, सक्शन वाले एलेंकी को लॉक कर रहे हैं पूरा तरीके से। ये प्रोसेस आप समझ लीजिए किस तरह से गैस को लॉक करना पड़ता है। उसके बाद मैं आप लोग आगे कंडीशन बताऊंगा किस तरह से आपको पाइप को भी ठीक करना है। प्रॉपर डिटेल अभी मिलने वाला है आप लोगों को। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा लोइड के अलावा कोई भी कंपनी का एसी रहता है आप इजीली उसको ठीक कर पाओगे, क्योंकि फिंच अगर हो जाता है, बैंड हो जाता है कोई भी एसी में, तो उसमें प्रॉब्लम ये होता है कि आपको कूलिंग प्रॉपर तरीके से नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आपका जो इंडोर यूनिट का कूलिंग कॉयल है उसमें पूरा तरीके से आइस जमने लगेगा, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं कंडीशन किस तरह से पाइप यहाँ पर चपटा हुआ है। ज़्यादा टाइट करने से भी हो जाता है या फिर सही तरीके से पाइप को बैठाएंगे नहीं तो उसके वजह से भी क्या होगा, चपटा हो जाता है टाइट करने समय, ठीक है। तो उसका हम लोग अभी तुरंत प्रॉब्लम को solve करेंगे, पाइप को पूरा कटिंग करेंगे जिस जगह से ये फिंच है, उसके बाद न्यू फ्लेयर बनाएंगे, उसके बाद ये प्रॉब्लम हमारा ईजिली solve होगा। क्या क्या टूल्स का ज़रूरत पड़ेगा मैं आप लोग अभी तुरंत बताने वाला हूँ। उससे पहले यहाँ पर देख ले सकते हैं कि हम लोग गैस को स्टोर कर दिए। गैस को स्टोर करने के लिए पतला वाला पाइप पहले सबसे पहले उसको टाइट करना पड़ता है एलेंकी को, उसके बाद हमारा मोटा वाला पाइप का जो एलेंकी है उसको लॉक करना पड़ता है। वो काम करने के बाद हम लोग क्या कर रहे हैं, पाइप को खोल रहे हैं। आपको लाइन को ऑफ कर देना है ये काम होने के बाद, ठीक है। और चालू कंडीशन में एलेंकी से आपको लॉक करना है एसी को। एसी जब बंद रहे तो उस तरह उस टाइम आपको ये काम नहीं करना है, ठीक है। इस बात का भी ध्यान रखें। पूरा काम कंप्लीट होने के बाद हम लोग पाइप को पूरा तरीके से भी खोल लेंगे नट को, ताकि हमारा जो जहाँ पर चपटा हो गया है पाइप उसको हम लोग हटा सके कटिंग करके। मैं आप लोगों को एक और प्रॉब्लम के बारे में बताना चाहूँगा। कभी होता ही है कि इस तरह का फिंच होगा तो आपका जो कंप्रेसर रहता है वो ऑटोमेटिक ट्रिप करना भी चालू होता है, क्योंकि वो गैस प्रॉपर तरीके से रन नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से क्या होगा, हाई एम्पियर होगा और आपका कंप्रेसर ओवर हीट होने के बाद ट्रिप कर जाने लगेगा, ठीक है। तो ये भी कंडीशन हो जाता है। तो अगर आप टेक्नीशियन हो तो ये video आप लोग ध्यान से देखिए। अगर आप कस्टमर हो तो कस्टमर को भी ये बात का जानना ज़रूरी होता है किस तरह का ये प्रॉब्लम होता है और कैसे इसको solve कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग इसको क्या कर रहे हैं, जो पाइप कटर है हमारे सामने इसको कटिंग कर रहे हैं, क्योंकि कटिंग करेंगे तभी हमारा ये जो ख़राब जो हो गया पाइप, चपटा हो गया, फिंच हो गया, उसको हम लोग साइड कर पाएंगे। तो किस तरह से कटिंग करना वो भी प्रोसेस आप देख सकते हो। ईजिली तरीके से इसमें हम लोग हल्का हल्का इसको पाइप कटर को थोड़ा टाइट कर रहे हैं और इसको घुमा रहे हैं। चार से पाँच बार इसको इस तरह से आप कीजिएगा तो ये जो हमारा पाइप है वो ईजिली कटिंग हो जाएगा। आप प्रोसेस प्रोसेस देख करके समझ सकते हो किस प्रकार से हम लोग कटिंग कर रहे हैं इसको। बहुत ही बहुत ही ईजी प्रोसेस है ये, बहुत आसान तरीके से आपका कटिंग हो जाएगा। बस ये लास्ट का टाइम चल रहा है, इसलिए हमारा बस कटिंग हो ही चुका है।
देख सकते हैं इजीली हमारा कटिंग हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर दूसरा नट लगाएंगे, मतलब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसका फ्लेयर बनाएंगे। ये देख सकते हैं कटिंग जो किया हुआ पाइप है पूरा तरीके से चपटा होकर के बैंड हो चुका था। देख सकते हैं किस तरह कंडीशन हो गए थे। आपका जो हाफ वाला पाइप है, मोटा वाला पाइप, उसमें भी कभी क्या होगा, इस तरह कंडीशन होगा तो आइस जमता है। ये हमारे पास फ्लेयर टूल्स है जिसे हम ब्लॉक कहते हैं, और ये हमारे हाथ में फाइल है और ये हमारा प्रेशर है, ठीक है। इस तरह कंडी आपको टूल्स चाहिए होता है जब भी फ्लेयर बनाना होगा और नोच प्लाज का ज़रूरत पड़ता है। और उसके बाद फ्लेयर बनाने के बाद हम लोग देख सकते हैं यहाँ पर टाइट कर दिए प्रॉपर तरीका से। अगर आपको फ्लेयर बनाना नहीं आता तो मेरा वीडियो डला हुआ है, उसमें आप जा करके चेकआउट कर सकते हैं किस तरह से आपको फ्लेयर बनाना पड़ता है। तो यही कुछ जानकारी के बारे में मुझे बताना था अपने video में। अगर video पसंद आता है तो प्लीज़ से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।